शुरू में तो मेरे को I think six months लगे मेरे को competitive programming यू अच्छा करने के लिए जो main topics थे जैसे graph, DP इनको मैं इतना अच्छा नहीं था, confident नहीं था तो मैंने क्या करते हैं सबसे पहले DP को पगड़ा, हम कभी क्या करते हैं पर IDQ को इतना importance नहीं देते बट वो भी काफी अच्छा data structure है उसका भी एक आधा question पका आजाते और पता नहीं चलता कि यहाँ पे परायाटी क्यों लगेगा Hello everyone, myself भी शेर जिंदर, I am going to join Flipkart as an SD intern in the next summer and I am pre-final year computer science undergraduate at IIT Dhanbath. So in this video we will see how I started coding, what courses did I pursue and when did I started competitive programming and how I used interview bit and lead code and what was my preparation strategy before the few months of internship season and at the end I will share few tips with you. So let's get started First of all, when I went to the college, my branch was not CSE. I was in ECE branch. So my first aim was to change my branch. So first year में में इतनी कोड़ी नहीं करी थी क्योंकि मुझे अपनी ब्रांच चेंज करनी थी. तो मेरा ज्यादा फोकस पढ़ाई पर था, semester पर था. क्योंकि अपी कॉलेजिस का प्रेशर नहीं है. तो मैंने क्या करा कॉड़ी में जाकर DSA वाला कोर्स है ना, C++ वाला, मैंने वो ले लिया. And वो कोर्स slightly मेरे को difficult लगा, क्योंकि उसमें कुछ बहुत ही tricky questions थे. And I was doing DSA for the first time. तो मैं generally लोगों की help लेता था, मैं solution भी देखता था, and DA के साथ interact करता था. इतना easy course नहीं था, तो मैंने किसी तरह से उस course को 2-3 months में complete करा. And मैंने बहुत से questions की solution देखे थे, DA से interact करा था, मेरे से खुच से नहीं हो पाता था. तो course हो गया, मेरे को समझ आ गया था कि DA से data structures कैसे work करते हैं, क्या-क्या कुछ algorithms हैं, लेकिन अब भी मैं confident नहीं था. तो उस वक्त मैंने competitive programming शिरू करी, तो competitive programming शिरू करने से पहले मैंने क्या करा ना, जो STL होता है C++ में, वो सीख ले था YouTube वीडियो से. तो क्यूंकि हमें direct data structures use करने होते हैं, तो इसलिए STL मेंने सीखा, और फिर मैंने competitive programming शुरू कर दी, तो शुरू में तो contest देने जब शुरू करें, कुछ भी question नहीं होते थे, and yes, that was a little depressing, but after two-three contest मैं एक-दो question solve कर पा रहा था. तो दो question तो होने लग गए थे, लेकिन third question पर जाने के लिए कुछ नए topic सीखने बागी थे, जैसे number theory मैंने number theory से start करा, and फिर मैंने binary search भी देखा अच्छे से, तो इसमें भी मेरे को एक month लग गया था, इनको अच्छे से करने पे. तो कई बार third question number theory का होता है competitive programming में, तो वो मेरे से हो जाता था, लेकिन अभी भी जो main topics थे, जैसे graph, DP, इनको मैं, इनमें इतना अच्छा नहीं था, confident नहीं था, तो मैंने क्या करा, सबसे पहले DP को पगड़ा, तो DP को master करने में मेरे को लग बग 2 months लगे, तो मैंने starting वही recursion स करी मेरे को idea था क्योंकि मैंने DSA वाला course कर रखा था पहले से, तो मैंने लग-लग questions करें, जैसे 1D DP, 2D DP, hacker earth से करा, hacker earth पे easy to medium, difficult, hard सभी questions हैं, तो तुम वहाँ पे कर सकते हो, hacker earth best रहता है यदि तुमें कुछ नया topic सीखना है, तो मैंने DP वहाँ से practice करा, and मैंने DP with masking भी करा, and ये DP तो master हो गया था 2 months में, अभी भी ऐसा होता है कि कुछ नए questions DP के आ जाते तो नहीं होते, but जो interviews के लिए enough था, वो हो गया था, and फिर मैंने graphs पकड़ा, तो graphs भी अच्छा topic लगा मेरे को, and then मैंने उसको 1 month में master कर लिया था, क्योंकि उसमें क्या होता है, तुमें कुछ algorithm स होती है, standard वाली, वो सीख लो तो तुम्हें बस question में पता करना होता है कि कौन से वाली algorithm लगानी है, तो इस तरह से मैंने graph भी सीख लिया था, तो ये थी मेरी competitive programming की journey, and शुरू में, तो मेरे को, I think, 6 months लगे मेरे को competitive programming ये अच्छा करने के लिए, तो उसके बाद मेरी code force इस प मेरे 2 months वहाँ पे development को दिये, क्योंकि मेरे को कुछ projects चाहिए थे अपने resume में, and after that, जब internship से 2-3 months पहले मैंने जो theory subjects होते हैं, core subjects मेंने उनको उठाया, तो सबसे पहले तो वही oops को देखा, then OS, and DBMS हमारे semester में तब नहीं करवाया था, तो हम बोल सकते थे कि हमें ये नहीं करव अधिर मेंने क्या करा, interview bit और lead court, interview bit का मेंने हर question करा, हर question, तो वो limited questions हैं, हम कर सकते हैं, पूरे, तो अभी था time T.S. को अधिर करने का, जैसे competitive programming के question होते हैं, वो direct interviews में नहीं पूछे जाते, interviews में जैसे interview bit पर, या भी lead court को पर questions होते हैं, वहीं पूछे जाते हैं, तो सबसे प उसके बाद फिर मेंने कुछ अच्छे questions, lead court से practice करना शुरू करा, जैसे graphs के, DPs के, क्योंकि ये main topics हैं, इसे question आनाया पका ही था, जैसे DP, graphs and trees, and कुछ हम कभी क्या करते हैं, पराइटी क्यू को इतना importance नहीं देते, बट वो भी काफी अच्छा data structure है, उसका भी एक आदा question पक I want to discuss how competitive programming actually helped me, तो यार competitive programming करने से क्या होता है कि तुम नए question को जल्दी सोच पाते हो, और तुम जो online test देते हो, किसी भी company का तो वहाँ पे timer होता है कि इतने time में इतने question करने है, तो contest देने से competitive programming में तुमारी ये चीज़ बैटर हो जाती है, तो basically तुम fast हो जाते हो, and नए questions को जल्दी अप्रोच कर पाते हो, तो इस तरह से competitive programming ने help करा, and जो competitive programming में topics होते है, number theory, binary search, graphs, DP, trees, तो ये help करते ही हैं तुमें online test और interviews में, so competitive programming करना अच्छा है, यदि तुम किसी company को crack करना चाए, so now I want to share some tips with you, so first of all, be calm in the interviews, so at max क्या हो सकते है, वो तुमें select नहीं करेंगे, but you will surely learn something new, and most of the time, जो question पूछा जाता है, वो कभी-कभी, जो तुमने questions पहले करें हुए है, उनी से related होता है, बस तुमें अच्छे से देखना और समझना होता है, क्या पूछ रहा है question में, and second point, you should give some mock interviews before the actual interview, ऐसा करने से तुमें confidence आ जाता है, किसी के सामने नहीं problem solve करने का, and you can book the mock interview sessions at Koti Ninjas also, and third point, interview से एक दू दिन पहले जादा इधर उतर का मत पढ़ना, but बस रिलेक्स करना, and खोले दिमाग से जाना interview में, so all the best आना से जाना